हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel villagers concept में। तो दोस्तों आज का जो वीडियो है, इस वीडियो में हम लोग देखने जा रहे हैं किरण पब्लिकेशन के द्वारा जो समान अध्ययन का बुक लॉन्च किया गया है, जिसमें कि टोटल 6300 प्लस MCQs इस बुक में दिया हुआ है और वो भी टॉपिक वाइज। तो फ्रेंड्स आज हम लोग इसका देखेंगे भौतिकी विज्ञान टॉपिक से MCQs को, ठीक है। और देखिए इस बुक में Physics से जो है टोटल पाँच सौ पचासी MCQs दिया हुआ है। तो इसको हम लोग तीन से चार वीडियो में जो है इस सारे क्वेश्चन जो है कवर कर लेंगे। और फ्रेंड्स इससे पहले जो है हम लोग इस बुक का जीव विज्ञान चैप्टर से टोटल 643 क्वेश्चन जो है कवर किए हैं। तो अगर आप लोग वो वीडियो नहीं देखे हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दिया जाएगा, यहाँ से आप लोग देख लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। लेकिन उससे पहले अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए विजिट कर रहे होंगे तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बगल में बेल आइकन होगा उसको प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में भी इसको शेयर जरूर कीजिएगा। और फ्रेंड्स अगर आप लोगों को इसका पीडीएफ चाहिए तो हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए, वहाँ से इसका पीडीएफ भी आप लोगों को मिल जाएगा रिवीजन करने के लिए, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन और देखते हैं इसका पहला क्वेश्चन यहाँ पे क्या कह रहा है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट यहाँ पे जो दिया है फ्रेंड्स, कह रहा है इसमें कि एसआई पद्धति में तापक्रम का मात्रक क्या है। एसआई पद्धति में तापक्रम का मात्रक, तो देखिए इसका जो सही आंसर है वह है केल्विन, ठीक है। एसआई पद्धति में तापक्रम का जो मात्रक होता है वो क्या होता है, केल्विन होता है। ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, कह रहा है इसमें कि पहाड़ पर चढ़ते समय व्यक्ति आगे की ओर झुका रहता है ताकि, पहाड़ पर चढ़ते समय व्यक्ति आगे की ओर झुका रहता है ताकि, तो सही हो जाएगा इसका देखिए कि अस्थायित्व में वृद्धि हो सके इसलिए, ठीक है, अस्थायित्व में वृद्धि हो सके इसलिए पहाड़ पर चढ़ते समय व्यक्ति क्या करता है, आगे की ओर झुक जाता है। तो ऑप्शन नंबर चार जो है इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर होगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है इसमें कि एक क्रिकेट खिलाड़ी गेंद को पकड़ते समय अपने हाथ को नीचे कर लेता है, ऐसा उसे चोट लगने से बचाता है यह, तो सही हो जाएगा। देखिए यह जो है यह संवेग के संरक्षण का सिद्धांत है, ठीक है, संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर। तो ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। देखिए फ्रेंड्स कह रहा है इसमें कि एक हवाई जहाज के पंखे पर बह रही हवा की चाल में वृद्धि होती है तो पंखे पर दाब क्या होगा, तो पंखे पर दाब क्या होगा, तो सही आंसर हो जाएगा पंखे पर दाब जो है वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। इसमें कह रहा है कि तीन प्राथमिक रंग इनमें से कौन सा है, तीन प्राथमिक रंग, तो देखिए नीला, हरा और लाल, ये तीनों के तीनों जो है प्राथमिक रंग में आता है। तो ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखेंगे, देखिए इसमें कह रहा है कि 100 ग्राम द्रव्यमान के पिंड पर एक निश्चित बल कार्य करता है जिससे 25 सेकंड में इसका वेग जो है वह 50 सेंटीमीटर पर सेकंड हो जाता है, तो त्वरण और बल के मान जो है क्या होंगे। तो चलिए फ्रेंड्स पहले इसका ऑप्शन देख लीजिए। देखिए यहाँ पे जो इसका ऑप्शन दिया हुआ है, चार ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर निकल के आएगा वो ऑप्शन नंबर एक यानी कि क्रमशः दो सेंटीमीटर पर सेकंड स्क्वायर एवं 200 डाइन आएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर एक जो है इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर एक।
अब चलिए नेक्स्ट देख लेंगे। देखिए इसमें कह रहा है कि वेग, त्वरण व तय की गई दूरी में सहसंबंध जो है क्या होगा। तो इसका जो सहसंबंध होगा वो होगा वी स्क्वायर बराबर U square plus two A S, यानी कि ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा इस क्वेश्चन का, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देख लीजिए। देखिए फ्रेंड्स इस पे कह रहा है कि प्रकाश किस रूप में व्यवहार करता है, कण के रूप में अथवा तरंग के रूप में। आपको बताना है कि प्रकाश जो है वह किस रूप में व्यवहार करता है। तो सही आंसर हो जाएगा इसका, देखिए कण व तरंग दोनों, यानी कि कण के रूप में भी व्यवहार करता है और तरंग के रूप में, दोनों हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर चार इस क्वेश्चन का यहाँ पे फ्रेंड्स सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देख लीजिए, कह रहा है कि जीरो डिग्री सेल्सियस तापमान की एक केजी बर्फ दस डिग्री सेल्सियस पर एक केजी पानी के साथ मिला दी जाती है, परिणामी तापमान क्या होगा। परिणामी तापमान यहाँ पे पूछा जा रहा है, तो परिणामी तापमान जो होगा फ्रेंड्स वो जीरो डिग्री सेल्सियस से कम हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा, जीरो डिग्री सेल्सियस से कम हो जाएगा। ऑप्शन नंबर दो होगा इस क्वेश्चन का सही आंसर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखेंगे। जब एक श्वेत प्रकाश ग्लास प्रिज्म से गुजरता है तो निम्न में से कौन सा रंग सर्वाधिक अपरिवर्तित होता है। कौन सा रंग जो है वह सबसे सर्वाधिक जो है वह अपरिवर्तित अपवर्तित होता है, माफ़ कीजिएगा अपवर्तित यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है, अपवर्तित होगा। तो सही आंसर इसका देखिए नीला रंग जो है वह सबसे ज़्यादा जो है अपवर्तित होगा। तो ऑप्शन नंबर एक इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। कह रहा है कि दूध की शुद्धता की जांच किस यंत्र से की जाती है। दूध की शुद्धता की जांच, तो दूध की शुद्धता की जो जांच है वह लैक्टोमीटर से किया जाता है। ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व हो जाएगा फ्रेंड्स। और देखिए इस पे कह रहा है कि प्रकाश का वेग किलोमीटर पर सेकंड में कितना होगा। प्रकाश का वेग किलोमीटर पर सेकंड में यहाँ पे पूछा जा रहा है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, तीन गुने दस के पावर पाँच किलोमीटर पर सेकंड प्रकाश का वेग होता है। तो ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। कह रहे हैं कि एक सरल लोलक का दोलन काल तीन सेकंड है, यदि इसकी लंबाई नौ गुना कर दी जाए तो इसका नया दोलन काल जो है सेकंड में कितना हो जाएगा। तो इसका जो नया दोलन काल सेकंड में हो जाएगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा देखिए चार सेकंड, ठीक है, ऑप्शन नंबर यहाँ पे चार हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए इसमें कह रहा है कि एक लेंस की क्षमता प्लस टू पॉइंट फाइव डायोप्टर है, लेंस की फोकस दूरी सेंटीमीटर में क्या होगी। लेंस की फोकस दूरी सेंटीमीटर में यहाँ पे पूछा जा रहा है, तो वह हो जाएगा देखिए यहाँ पे चालीस सेंटीमीटर, ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि एक अश्वशक्ति लगभग बराबर है किसके, एक अश्वशक्ति लगभग किसके बराबर होता है, तो एक अश्वशक्ति जो है फ्रेंड्स वह सात सौ छियालीस वाट के बराबर होता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे तीन हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे ऊर्जा के व्यापारिक मात्रक के रूप में प्रयोग करते हैं, किसे प्रयोग करते हैं, तो सही आंसर है किलोवाट घंटा को, ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऊर्जा की बीमा यानी कि डायमेंशन जो है क्या होता है। ऊर्जा की बीमा, तो सही आंसर इस क्वेश्चन का यहाँ पे हो जाएगा। देखिए एम एल टू का M L power two T power minus two जो है यह ऊर्जा की बीमा यानी कि डायमेंशन होती है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे तीन जो है इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है इसमें कि हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर हाउसों में किससे विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है, किससे विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है। सही आंसर है जल की स्थितिज ऊर्जा, यानी कि ऑप्शन नंबर एक जो है इसका यहाँ पे क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, कह रहा है इस क्वेश्चन में कि निम्न में से कौन सर्वाधिक रेडियो एक्टिव है, निम्न में से कौन सर्वाधिक रेडियो एक्टिव है। सही आंसर है देखिए रेडियम जो है इनमें से चारों में से सबसे ज़्यादा रेडियो एक्टिव है, यानी कि ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेंगे यहाँ पे। देखिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे जो दिया हुआ है इसमें कह रहा है कि दो ऊर्ध्वाधर टीले के मध्य खड़ा हुआ एक व्यक्ति ध्वनि उत्पन्न करता है। दो क्रमिक प्रतिध्वनियों को चार सेकेंड एवं छः सेकेंड पर सुना जाता है। टीलों के मध्य की दूरी यहाँ पे ज्ञात करने के लिए कहा जा रहा है, तो इसकी जो दूरी हो जाएगी वो हो जाएगी सोलह सौ मीटर। ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। इसमें कह रहा है कि एक विद्युत चुंबक की शक्ति बढ़ाई जा सकती है, एक विद्युत चुंबक की शक्ति बढ़ाई जा सकती है, सही है, धारा को बढ़ा करके। ठीक है, एक विद्युत चुंबक की शक्ति जो है बढ़ाई जा सकती है किसके द्वारा, धारा को बढ़ा करके, यानी कि ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि एक सेल का ईएमएफ है, एक सेल का ईएमएफ जो है यहाँ पे पूछा जा रहा है, सही हो जाएगा इस क्वेश्चन का यहाँ पे देखिए ऑप्शन नंबर दो यानी कि अदिश राशि हो जाएगा। ठीक है, क्या हो जाएगा, अदिश राशि यहाँ पे हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर दो जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं और इसमें कह रहा है कि यह सलाह नहीं दी जाती है कि एक साथ अनेक विद्युत उपकरणों को एक ही प्लग बिंदु से जोड़े, क्योंकि परिणाम होता है, क्योंकि परिणाम होता है, परिणाम क्या होता है, तो इसका परिणाम होता है कि धारा में क्या हो जाता है, कमी हो जाती है। ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा इसका सही आंसर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए नेक्स्ट यहाँ पे जो दिया हुआ फ्रेंड्स कह रहा है इसमें कि मानक ताप एवं दाब पर 20 ग्राम हाइड्रोजन गैस के आयतन की गणना लीटर में जो है क्या हो जाएगा, यहाँ पे दो लीटर में हो जाएगा 224 लीटर। ठीक है, ऑप्शन नंबर यहाँ पे एक हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि एक परमाणु बम के विस्फोट में अपार ऊर्जा निःसृत होती है, वह मुख्यतया होती है, वह मुख्यतया क्या होती है, तो वह मुख्यतया जो है आरंभिक पदार्थ के द्रव्यमान की अपेक्षा कम द्रव्यमान वाले पदार्थ के उत्पाद के कारण होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर दो जो है देखिए यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे जो हो जाएगा question number twenty six, question number यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स हो जाएगा फ्रेंड्स।
और देखिए इस क्वेश्चन में यहाँ पे कह रहा है कि ऊर्जा संचित होती है किस रूप में, ऊर्जा संचित होती है किस रूप में, तो ऊर्जा जो है देखिए यह एटीपी के रूप में जो है यह संचित होती है। एटीपी से मतलब यहाँ पे एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट होता है। तो ऑप्शन नंबर तीन जो है इसका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन में कह रहा है कि लंबाई के निम्नलिखित मापन में प्रतिशत त्रुटि ज्ञात करने के लिए कहा जा रहा है 0.62 सेंटीमीटर एवं 0.623 सेंटीमीटर। तो इसका जो त्रुटि हो जाएगा फ्रेंड्स परसेंटेज में वो देखिए यहाँ पे 1.61% और 0.16%, यानी कि ऑप्शन नंबर तीन जो है इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन में यहाँ पे कह रहा है कि एक मैकेनिक 150 न्यूटन के बल के द्वारा एक नट यानी कि पेच को खोल सकता है, जबकि वह 40 सेंटीमीटर लंबे एक लीवर हत्थे का प्रयोग करता है। यह वह इस नट यानी कि पेच को 50 न्यूटन बल के द्वारा खोलना चाहता है, तो कितने लंबे लीवर हत्थे की आवश्यकता होगी? सही आंसर है देखिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर चार यानी कि 1.2 मीटर जो है इसका लंबाई चाहिए, ठीक है, ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। अब अगला क्वेश्चन में यहाँ पे 29 नंबर में देखिए कह रहा है कि एक पुल से एक पत्थर को नदी में स्वतंत्र रूप से छोड़ दिया जाता है। यह नदी में जल के सतह को स्पर्श करने में पाँच सेकंड लेता है। जल के सतह से पुल की ऊंचाई यहाँ पे ज्ञात करने के लिए कहा जा रहा है, तो इसकी जो ऊंचाई हो जाएगी वो हो जाएगी एक सौ बाईस पॉइंट पाँच मीटर, यानी कि ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। नेक्स्ट है कि पाँच डिग्री फ़ारेनहाइट को केल्विन स्केल में बदलने के लिए कहा जा रहा है। पाँच डिग्री फ़ारेनहाइट को केल्विन स्केल में बदलिए, ये कह रहा है यहाँ पे, तो इसको जो बदला जाएगा तो वो दो सौ अंठावन केल्विन हो जाएगा, ठीक है। पाँच डिग्री फ़ारेनहाइट को पाँच डिग्री यहाँ पे देखिए जो फ़ारेनहाइट है उसको जो केल्विन में बदला जाएगा तो कितना हो जाएगा, दो सौ अंठावन केल्विन हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर चार जो है इसका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि जब एक वस्तु को 75 डिग्री के कोण पर झुकी हुई दो समतल दर्पणों के मध्य रखा जाता है तो निर्मित प्रतिबिंबों की संख्या कितनी होगी? निर्मित प्रतिबिंब की संख्या जो है फ्रेंड्स वह तीन हो जाएगी, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अब चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे जो दिया हुआ है फ्रेंड्स कह रहा है इसमें कि कार में दृश्यावलोकन के लिए किस प्रकार के शीशे का प्रयोग होता है? तो कार में दृश्यावलोकन के लिए उत्तल दर्पण का प्रयोग किया जाता है, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर तीन इस क्वेश्चन का यहाँ पे देखिए सही आंसर हो जाएगा। आप चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया हुआ है कह रहा है इसमें कि अस्त होते समय सूर्य लाल दिखाई देता है। अस्त होते समय सूर्य लाल दिखाई देता है क्यों? तो इसका जो रीजन है वो है प्रकीर्णन के कारण, ठीक है। अस्त होते समय सूर्य जो लाल दिखाई पड़ता है वो किसके कारण? प्रकीर्णन के कारण, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर दो इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं यहाँ पे। देखिए फ्रेंड्स कह रहा है इसमें कि पृथ्वी तल से किसी वस्तु का पलायन वेग निम्नलिखित पर निर्भर करता है। पृथ्वी तल से किसी वस्तु का पलायन वेग निम्नलिखित पर निर्भर करता है, यानी कि किस पर निर्भर करता है? तो यह निर्भर करता है प्रक्षेपण किए गए स्थान पर। किस पर? प्रक्षेपण किए गए स्थान पर यह निर्भर करता है। आप लोग याद रखिएगा ऑप्शन नंबर तीन इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं अगला क्वेश्चन में क्या कह रहा है। कह रहा है इसमें कि जल के वाष्प में परिवर्तन कहलाता है। जल के वाष्प में परिवर्तन क्या कहलाता है? तो यह कहलाता है भौतिक परिवर्तन, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि डायनेमो का कार्य क्या है? डायनेमो का कार्य, तो डायनेमो का जो कार्य होता है वह होता है यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलना। डायनेमो क्या करता है? यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में चेंज कर देता है। ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन में कह रहा है कि निम्न में से अवश्रव्य तरंगे कौन सा है? अवश्रव्य तरंगे, तो अवश्रव्य तरंगे जो हो जाएगा वो हो जाएगा यहाँ पे देखिए 20 हर्ट्ज से नीचे, 20 हर्ट्ज से नीचे जो तरंगे होते हैं वो अवश्रव्य तरंगे कहलाती हैं। ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट है दूध की शुद्धता किससे मापी जाती है? रिपीटेड क्वेश्चन, दूध की शुद्धता जो है यह लैक्टोमीटर से मापी जाती है। ऑप्शन नंबर एक इस क्वेश्चन का यहाँ पे आ, सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। नेक्स्ट है कि उष्मा के स्थानांतरण का कारण क्या है? उष्मा के स्थानांतरण का कारण क्या है? तो इसका कारण है तापांतर, ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे जो दिया है फ्रेंड्स, कह रहा है इसमें इंद्रधनुष के किनारों के रंग होते हैं। इंद्रधनुष के किनारों के रंग जो है वो यहाँ पे पूछा जा रहा है। तो इंद्रधनुष के किनारों के जो रंग होते हैं वो बैगनी और लाल रंग होते हैं। ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा इसका सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है ऊर्जा का मात्रक वही होता है जो होता है। ऊर्जा का मात्रक वही होता है जो किसका मात्रक होता है? सही है। देखिए कार्य का और ऊर्जा का मात्रक जो है यहाँ पे क्या होता है, आ, सेम होता है। ठीक है, इस दोनों का जो मात्रक होता है वो होता है जूल। ठीक है, क्या होता है? जूल होता है, याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर एक जो है इसका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किसी रेडियो सक्रिय वस्तु से उत्सर्जित अल्फा किरणें जो है वो क्या होगा? सही आंसर है इसका यहाँ पे देखिए हीलियम नाभिक हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर तीन होगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पे कह रहा है बल का एसआई मात्रक, ठीक है, बल, बल का एसआई मात्रक क्या होगा? तो बल का जो एसआई मात्रक होता है वो न्यूटन होता है, ऑप्शन नंबर एक। नेक्स्ट है अच्छी प्रतिरोध कुंडलियाँ होती है किसकी? अच्छी प्रतिरोध कुंडलियाँ जो है वह किसकी होती है? तो चांदी की होती है, यानी कि सिल्वर, यानी कि जिसको कि एजी कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर तीन इस क्वेश्चन का देखिए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अब चलिए नेक्स्ट देखेंगे। देखिए फ्रेंड्स इस क्वेश्चन में कह रहा है कि दाब बढ़ाने पर बर्फ का गलनांक क्या होगा? दाब बढ़ाने पर बर्फ का गलनांक यहाँ पे पूछा जा रहा है। तो दाब बढ़ाने पर बर्फ का बर्फ का जो गलनांक होता है वो क्या होता है? घटता है। ऑप्शन नंबर एक इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर होगा। नेक्स्ट है कि किसी भी धातु की अधिकतम चाल कितनी हो सकती है? किसी भी धातु की अधिकतम चाल कितनी हो सकती है? सही है तीन गुणे दस का पावर आठ मीटर पर सेकेंड। ठीक है, तीन गुणे दस का पावर आठ मीटर पर सेकेंड जो है किसी भी धातु की अधिकतम चाल हो सकती है। ऑप्शन नंबर चार यहाँ पे देखिए राइट आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट है ग्रहों को उनकी कक्षा में बांधे रखने वाले बल को क्या कहते हैं? ग्रहों को उनकी कक्षा में बांधे रखने वाले बल को क्या कहा जाता है? तो उस बल को गुरुत्वीय बल कहा जाता है। ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देख लेंगे यहाँ पे।
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे जो दिया हुआ है क्वेश्चन नंबर हो जाएगा 48 और फ्रेंड्स कह रहा है इसमें विद्युत सेल में किस तरह की ऊर्जा निहित होती है? विद्युत सेल में किस तरह की ऊर्जा निहित होती है? तो इसमें होती है रासायनिक, ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा सही आंसर। अब चलिए नेक्स्ट देखेंगे, डेसिबल किसकी इकाई होती है? डेसिबल किसकी इकाई होती है? तो डेसिबल जो है यह ध्वनि की तीव्रता की इकाई होती है, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। नेक्स्ट है एंगस्ट्रम क्या मापता है? एंगस्ट्रम क्या मापता है? तो एंगस्ट्रम जो है फ्रेंड्स यह तरंग दैर्घ्य मापता है, ऑप्शन नंबर दो जो है इस क्वेश्चन का यहाँ पे देखिए सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गुरुत्वाकर्षण का नियम किसने दिया? गुरुत्वाकर्षण का नियम किसने दिया? तो गुरुत्वाकर्षण का नियम जो है यह सर आइजैक न्यूटन ने दिया था, तो ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखिए इसमें कह रहा है कि फैराडे का नियम किस प्रक्रिया से संबंधित है? फैराडे का नियम किस प्रक्रिया से संबंधित है? तो यह संबंधित है इलेक्ट्रोलाइसिस से, ऑप्शन नंबर एक जो है यहाँ पे देखिए करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन में कह रहा है कि फ्यूज का तार बना होता है, फ्यूज का तार बना होता है, तो फ्यूज का तार जो है फ्रेंड्स यह सीसा और टीन का बना होता है, ठीक है, किसका बना होता है? सीसा और टीन का, ऑप्शन नंबर तीन देखिए यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन विद्युत का सबसे अच्छा चालक है? निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन विद्युत का सबसे अच्छा चालक है? सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। देखिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर चार यानी कि चांदी, ठीक है, चांदी जो है यह विद्युत का सबसे अच्छा चालक होता है, ऑप्शन नंबर चार इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि जब ध्वनि तरंगें चलती है तो ये अपने साथ ले जाती है, जब ध्वनि तरंगें चलती है तो ये अपने साथ क्या ले जाती है? तो यह अपने साथ जो है एनर्जी यानी कि ऊर्जा ले जाती है, ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। उसके बाद चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे। देखिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे जो दिया हुआ है इसमें कह रहा है कि भारत में घरेलू विद्युत सप्लाई की वोल्टता क्या होती है? भारत में घरेलू विद्युत सप्लाई की वोल्टता जो है वह क्या होती है? सही आंसर इस क्वेश्चन का यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, ठीक है, ठीक है, ऑप्शन नंबर एक जो है इस क्वेश्चन का देखिए यहाँ पे राइट आंसर होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि एक विद्युत ट्रेन उत्तर दिशा में जा रही है तो उसका धुआं किस दिशा में जाएगी? उसका धुआं जो है किस दिशा में यहाँ पे जाएगी? सही आंसर है इस क्वेश्चन का इनमें से कोई नहीं, ठीक है, एक विद्युत ट्रेन उत्तर की दिशा में जा रही है तो इस ट्रेन में धुआं होगा ही नहीं, ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। चलिए फ्रेंड्स देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है। कह रहा है कि सूर्य किरण पृथ्वी पर कितनी देर में आती है? सूर्य की किरण पृथ्वी पर कितने देर में आती है? तो सूर्य की किरण को पृथ्वी पर पहुंचने में लगभग आठ मिनट पाँच सेकंड लग जाती है, ऑप्शन नंबर यहाँ पे तीन जो है देखिए करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि इंद्रधनुष के सात रंगों के बीच का रंग कौन सा है? इंद्रधनुष के सात रंगों के बीच का रंग यहाँ पे पूछा जा रहा है, तो बीच का रंग जो है वह क्या होता है? हरा होता है, ऑप्शन नंबर दो जो है इस क्वेश्चन का यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट है पानी का घनत्व किस ताप पर अधिकतम होता है? पानी का घनत्व किस तापक्रम पर अधिकतम होता है? तो चार डिग्री सेल्सियस पर पानी का घनत्व जो है वह अधिकतम होता है, तो ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा।
उसके बाद चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन फ्रेंड्स, और देखिए इसमें कह रहा है कि उष्मा का सबसे अच्छा चालक कौन सा है। उष्मा का सबसे अच्छा चालक, तो उष्मा का जो सबसे अच्छा चालक होता है वह क्या होता है, चांदी होता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे चार जो है देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कह रहा है कि सूर्य की सूर्य की ऊर्जा का स्रोत क्या है। सूर्य की ऊर्जा का स्रोत जो होता है वो होता है नाभिकीय संलयन, ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा करेक्ट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे जो दिया हुआ है कह रहा है इसमें कि यदि एक पेंडुलम से दोलन करने वाली घड़ी को पृथ्वी से चंद्रमा पर ले जाएं तो घड़ी क्या होगी। तो सही आंसर देखिए इसका हो जाएगा कि घड़ी जो है वहाँ पे क्या होगा, सुस्त पड़ जाएगी, ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। देखिए इसमें कह रहा है कि जब प्रकाश की तरंगें वायु से कांच में होकर गुजरती है तब कौन से परिवर्त प्रभावित होंगे, कौन से परिवर्त प्रभावित होंगे, तो वह हो जाएगा यहाँ पे देखिए केवल तरंग दैर्घ्य तथा वेग प्रभावित होंगे, ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। और इसमें कह रहा है कि एक पिंड कुल दूरी का आधा भाग वेग we one से यात्रा करता है तथा शेष आधा भाग वेग we to से करता है, तब उस पिंड का औसत वेग क्या होगा। तो इसका औसत वेग हो जाएगा देखिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर चार, two V one V two by V one plus V two, option number चार हो जाएगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए यहाँ पे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे जो सिक्सटी सिक्स नंबर का क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है। देखिए इस क्वेश्चन में कह रहा है कि एक्स किरणों का उपयोग क्रिस्टल संरचना के अध्ययन के लिए किया जाता है क्योंकि, तो इसका जो रीजन है वह है कि एक्स किरणों की तरंगदैर्घ्य तथा क्रिस्टल के अंतर परमाणु की दूरी की परिमाण की कोटि समान होती है, इसलिए तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे दो हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पे क्या कह रहा है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे जो दिया हुआ है कह रहा है इसमें कि मनुष्य के नेत्र के रेटिना पर प्रतिबिंब बनता है, मनुष्य के नेत्र के रेटिना पर प्रतिबिंब बनता है कैसा, सही आंसर है वास्तविक तथा उल्टा बनता है प्रतिबिंब, ऑप्शन नंबर यहाँ पे चार हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर हो जाएगा 68 और इसमें कह रहा है कि वह तापमान जिस पर सेंटीग्रेड तथा फ़ारेनहाइट थर्मोमीटर की रीडिंग एक समान होती है, तो वो हो जाएगा यहाँ पे देखिए माइनस चालीस, ठीक है, माइनस चालीस डिग्री जो है ऑप्शन नंबर यहाँ पे चार हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर हो जाएगा 69। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 69 में यहाँ पे देखिए कह रहा है कि वायु का वेग संबंधित है, वायु का वेग संबंधित है, सही है, दाब प्रवणता से, ऑप्शन नंबर यहाँ पे तीन हो जाएगा सही आंसर। नेक्स्ट है कि एफपीएस पद्धति में द्रव्यमान की इकाई क्या होगी। एफपीएस पद्धति में द्रव्यमान की इकाई, तो एफपीएस पद्धति में द्रव्यमान की जो इकाई होती है वह पाउंड होती है, ऑप्शन नंबर चार। नेक्स्ट है कि न्यूटन की गति के कितने नियम है, तो न्यूटन की गति के जो है फ्रेंड्स टोटल तीन नियम है, ऑप्शन नंबर तीन जो है इस क्वेश्चन का देखिए सही आंसर हो जाएगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं और इसमें कह रहा है कि एक अश्वशक्ति में कितने वाट होते हैं, एक अश्वशक्ति में कितने वाट होते हैं, तो एक अश्वशक्ति में सात सौ छियालीस वाट होते हैं, ऑप्शन नंबर एक होगा। नेक्स्ट है कि इंद्रधनुष में सबसे बाहर की ओर कौन सा रंग होता है, इंद्रधनुष में सबसे बाहर की ओर कौन सा रंग होता है बताइए आप लोग।
तो देखिए इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा यहाँ पे लाल रंग जो है यह इंद्रधनुष में सबसे बाहर की ओर होता है, तो ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर। उसके बाद चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे जो दिया फ्रेंड्स, देखिए इस क्वेश्चन में कह रहा है कि फ़ारेनहाइट तापमापी ऊपरी तथा निचले बिंदु के मध्य कितना अंतराल होता है। ऊपरी तथा निचले बिंदु के मध्य कितना अंतराल होता है, तो सही आंसर है इसका देखिए 180। ठीक है, कितना होता है 180 जो है देखिए डिग्री अलग करता है यहाँ पे, तो ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर। उसके बाद अगला क्वेश्चन में कह रहा है कि पराश्रव्य ध्वनि की आवृत्ति कितनी होती है। पराश्रव्य ध्वनि की आवृत्ति कितनी होती है, सही आंसर है बीस हज़ार हर्ट्ज से ज़्यादा, ऑप्शन नंबर एक इसका यहाँ पे देखिए सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे जो दिया हुआ है, देखिए इस क्वेश्चन में कह रहा है कि रेडियो सक्रिय पदार्थ भंडारित करने के लिए बने पात्र इससे बने होते हैं, यानी कि किससे बने होते हैं, तो यह बने होते हैं लेड यानी कि सीसा से। ऑप्शन नंबर चार जो है देखिए इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए कह रहा है थ्री डी फिल्म देखने के लिए प्रयुक्त चश्मे में होते हैं। थ्री डी फिल्म देखने के लिए प्रयुक्त चश्मे में क्या होते हैं, तो उसमें पोलराइड होते हैं, ऑप्शन नंबर चार होगा। नेक्स्ट है डिटर्जेंट किस सिद्धांत पर सतहों की सफाई करते हैं। डिटर्जेंट किस सिद्धांत पर सतहों की सफाई करते हैं, तो वह सिद्धांत है यहाँ पे पृष्ठ तनाव यानी कि सरफेस टेंशन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर दो होगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि निम्नलिखित ग्रहों के गुरुत्वाकर्षण के मामले के सही अवरोही क्रम में अनुक्रम इसका क्या होगा, तो इसका जो अवरोही क्रम में सही अनुक्रम हो जाएगा वो हो जाएगा पृथ्वी, यूरेनस, नेपच्यून और शनि, यानी कि ऑप्शन नंबर चार होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेंगे। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर हो जाएगा देखिए यहाँ पे एटी वन और इस क्वेश्चन में देखिए फ्रेंड्स कह रहा है कि आंख की पुतली या आई बॉल के संकुचन के कारण एक दूर दृष्टि वाली आंख देख सकती है केवल, तो वह हो जाएगा यहाँ पे दूर की वस्तुएं जिसे उत्तल लेंस का उपयोग करते हुए ठीक कर दिया गया है, यानी कि ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन, और देखिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पे हो जाएगा एटी टू और इस क्वेश्चन में कह रहा है कि लक्स इसकी इकाई है, यानी कि लक्स किसकी इकाई है, तो लक्स जो है यह प्रदीप्ति प्रदीप्ति की इकाई होती है, ऑप्शन नंबर चार जो है इसका यहाँ पे देखिए सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे जो दिया है फ्रेंड्स, देखिए इसमें कह रहा है कि यह एक अश्वशक्ति का समतुल्य है। यह एक अश्वशक्ति का समतुल्य यानी कि एक अश्वशक्ति जो है किसके बराबर में होता है, तो सात सौ छियालीस वाट्स के बराबर होता है, ऑप्शन नंबर एक इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन में कह रहा है कि यदि एक अवतल दर्पण में वस्तु एवं प्रतिबिंब दोनों वक्रता केंद्र पर है तो प्रतिबिंब क्या होगा, इसका प्रतिबिंब हो जाएगा वस्तु के समान आकार का, ऑप्शन नंबर तीन इस क्वेश्चन का यहाँ पे देखिए सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है ऊष्मागतिकी का कौन सा नियम कहता है कि बिना किसी बाह्य कारक की सहायता के किसी कम ताप वाली वस्तु से किसी उच्च ताप वाली वस्तु को ऊष्मा स्थानांतरित नहीं की जा सकती है। राइट आंसर इस क्वेश्चन का देखिए यहाँ पे दूसरा हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर तीन होगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि एक वायुयान की ध्वनि समानता इसके संगत होती है, समानता इसके संगत होती है तो वो हो जाएगा यहाँ पे देखिए सौ डेसिबल के, ऑप्शन नंबर दो होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पे कह रहा है कि एक नैनोमीटर बराबर होता है, एक नैनोमीटर किसके बराबर होता है? तो एक नैनोमीटर जो है दस के पावर माइनस सात सेंटीमीटर के बराबर होता है। ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर। अगला क्वेश्चन में कह रहा है कि सौर ऊर्जा का प्रमुख स्रोत क्या है? तो सौर ऊर्जा का जो प्रमुख स्रोत होता है वो होता है नाभिकीय संलयन। ऑप्शन नंबर चार होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट है, जब किसी कांच की छड़ को रेशम से रगड़ा जाता है जो छड़ पर कौन सा आवेश होगा? तो तो छड़ पर कौन सा आवेश होगा? चलिए पहले इसका ऑप्शन देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए ऑप्शन जो दिया हुआ है 89 क्वेश्चन नंबर का, इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा, यानी कि धन आवेश हो जाएगा। ठीक है, अब चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है इसमें कि निम्नलिखित में से कौन सी ध्वनि हम नहीं सुन सकते? निम्नलिखित में से कौन सी ध्वनि हम नहीं सुन सकते हैं? तो इसमें से पच्चीस हज़ार हर्ट्ज की ध्वनि जो है हम नहीं सुन सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर तीन इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि प्रेशर कुकर में खाना जल्दी पक जाता है क्योंकि, प्रेशर कुकर में खाना जल्दी पक जाता है क्योंकि इसका जो रीजन है वह है कि प्रेशर कुकर के अंदर दाब अधिक होता है, इसलिए प्रेशर कुकर में खाना जल्दी बन जाता है। ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा सही आंसर। उसके बाद नेक्स्ट है कि एम के एस प्रणाली में त्वरण का मात्रक क्या है? एम के एस प्रणाली में त्वरण का मात्रक पूछा जा रहा है, सही आंसर है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, यानी कि ऑप्शन नंबर एक इस क्वेश्चन का यहाँ पे देखिए सही आंसर हो जाएगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, और देखिए इस पे कह रहा है कि ए मीटर से क्या मापा जाता है? ए मीटर से क्या मापा जाता है? तो ए मीटर से विद्युत धारा मापा जाता है, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। नेक्स्ट है कि साबुन को जल में घोलने पर जल का पृष्ठ तनाव क्या होगा? साबुन को जल में घोलने पर जल का पृष्ठ तनाव क्या होगा? सही आंसर है इसका पृष्ठ तनाव घट जाता है, ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा सही आंसर। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे 95 और इसमें कह रहा है कि गंदे जल में जमे हुए मच्छरों को नष्ट करने के लिए केरोसिन तेल का उपयोग किया जाता है क्योंकि, तो सही आंसर हो जाएगा यहाँ पे कि यह जल के पृष्ठ तनाव को कम कर देता है, इसलिए ऑप्शन नंबर एक होगा। नेक्स्ट है कि कैंची में कितने लीवर होते हैं? तो कैंची में देखिए फ्रेंड्स दो लीवर होते हैं, ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है इसमें कि चुंबकीय क्षेत्र में गतिमान निम्नलिखित में से कौन सा विक्षेपित नहीं हो सकता है? चुंबकीय क्षेत्र में गतिमान निम्नलिखित में से कौन सा विक्षेपित नहीं हो सकता है? तो वह है न्यूट्रॉन, ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा इस क्वेश्चन का। देखिए यहाँ पे सही आंसर। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। कह रहा है इसमें मैक संख्या का उपयोग किसकी चाल निर्धारण करने में किया जाता है? मैक संख्या का उपयोग किसकी चाल निर्धारण में किया जाता है? तो यह विमान की जो चाल होती है उसका निर्धारण किया जाता है, इससे ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। नेक्स्ट है कि ध्वनि का वेग सबसे ज़्यादा किसमें होता है? ध्वनि का वेग सबसे ज़्यादा किसमें होता है? तो इस्पात में होता है, ऑप्शन नंबर एक इस क्वेश्चन का यहाँ पर राइट आंसर होगा। अब चलिए नेक्स्ट देखेंगे। कह रहा है संधारित्रों का नाम दिया जाता है, संधारित्रों का नाम दिया जाता है तो वह हो जाएगा यहाँ पे कि इनमें से प्रयुक्त पैरावैद्युत पदार्थ के अनुसार, ऑप्शन नंबर दो होगा।
नेक्स्ट है कि एक कुंडली में एक क्यू की इकाई होती है, एक कुंडली में एक क्यू की इकाई होती है, वह हो जाएगा यहाँ पे देखिए कोई इकाई नहीं होती, ठीक है, यहाँ पे क्या हो जाएगा, कोई इकाई नहीं हो, ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है कि आर एफ सर्किट में प्रयुक्त परिवर्ती मान वाला एक प्रेरण क्या कहलाता है, तो वह कहलाता है वेरियोमीटर, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। कह रहा है इसमें कि एक बैटरी को एम्पियर घंटे की रेटिंग को बढ़ाने के लिए सेलों को जोड़ा जाता है किस क्रम में, तो उसे जोड़ा जाता है समांतर क्रम में, समानांतर क्रम में, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा सही आंसर। नेक्स्ट है कि एक शुष्क सेल के उपयोग को अयोग्य घोषित कर दिया जाता है यदि उसका आउटपुट ई एम एफ उसके अंकित मान का केवल कितना परसेंट बचे, तो वो हो जाएगा यहाँ पे देखिए फिफ्टी परसेंट, ऑप्शन नंबर दो इस क्वेश्चन का यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। आप चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, और इस पे कह रहा है कि एक लेड एसिड बैटरी के इलेक्ट्रोलाइट की एस जी को मापने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाला उपकरण क्या कहलाता है, तो वह उपकरण यहाँ पे हाइड्रोमीटर कहलाएगा, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा इस क्वेश्चन का यहाँ पे करेक्ट आंसर। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स क्या कह रहा है। कह रहा है कि एक नए सेल के चार्ज और निर्वहन की प्रक्रिया क्या कहलाती है, एक नए सेल के चार्ज और निर्वहन की प्रक्रिया क्या कहलाती है, तो वह साइकिलिंग कहलाती है, ऑप्शन नंबर एक जो है यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। एक अच्छे टाँके का जोर होगा, एक अच्छे टाँके का जोर होगा तो वह हो जाएगा चिकना, साफ और चमकीला, यानी कि ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर। अगला क्वेश्चन में कह रहा है कि संधारित्र की धारिता निर्भर होती है, संधारित्र की धारिता निर्भर होती है। देखिए दो ऑप्शन दिया हुआ है, परावैद्युत पदार्थ पर, प्लेटों के क्षेत्र पर, बाकी दो ऑप्शन जो है इसका और इधर देख लीजिए। देखिए दो ऑप्शन जो है इधर यहाँ पे और दिया हुआ है कि प्लेटों के बीच की दूरी पर और उपर्युक्त सभी पर, तो इसका राइट आंसर उपर्युक्त सभी पर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर चार होगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। कह रहा है कि एक संधारित्र में परा-, परावैद्युत का इस्तेमाल किया जाता है, एक संधारित्र में परावैद्युत का इस्तेमाल किया जाता है। सही आंसर इस क्वेश्चन का होगा कि धारिता के मान को बढ़ाने के लिए ऑप्शन नंबर एक जो है इसका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद है कि किस माइक्रोफोन को वेग संचालित माइक्रोफोन कहा जाता है, किस माइक्रोफोन को वेग संचालित माइक्रोफोन कहा जाता है, तो देखिए यह कहा जाता है, याद रखिएगा, रिबन माइक्रोफोन को, रिबन माइक्रोफोन को ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अगला क्वेश्चन में कह रहा है कि एक तरंग की तरंग दैर्घ्य निर्भर करती है, एक तरंग की तरंग दैर्घ्य निर्भर करती है, वो हो जाएगा यहाँ पे दो और तीन दोनों पर, यानी कि तरंग की आवृत्ति और तरंग के आयाम दोनों पर, तो ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। नेक्स्ट है कि ध्वनि तरंगों की आवृत्ति को जाना जाता है, ध्वनि तरंगों की आवृत्ति को जाना जाता है, तो सही आंसर है पिच के रूप में, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि एन प्रकार का अर्धचालक तैयार करने के लिए डोपिंग के लिए निम्न से कौन से पदार्थ का इस्तेमाल किया जाता है, किस पदार्थ का इस्तेमाल किया जाता है, सही आंसर है आर्सेनिक का इस्तेमाल किया जाता है, ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा इस क्वेश्चन का यहाँ पे देखिए सही आंसर। अब चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि एक डायोड के कार्य की तुलना की जा सकती है, एक डायोड के कार्य की तुलना की जा सकती है, तो वह हो जाएगा यहाँ पे देखिए स्विच से, यानी कि ऑप्शन नंबर चार जो है इसका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा।
उसके बाद यहाँ पे जो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स दिया हुआ है, कह रहा है इसमें कि धातु की चादरों को काटने के लिए जिस उपकरण का इस्तेमाल किया जाता है वह क्या कहलाता है, वह क्या कहलाता है? तो वह जो है स्निप कहलाता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे तीन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सभी हाथ के उपकरणों का बचाव किया जाना चाहिए, सभी हाथ के उपकरणों का बचाव किया जाना चाहिए, वह हो जाएगा यहाँ पे जंग लगने से, ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि धारदार औजार को रखा जाना चाहिए, धारदार औजार को रखा जाना चाहिए, सही आंसर है अलग से लकड़ी के बक्से में, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा इस क्वेश्चन का यहाँ पे देखिए सही आंसर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कह रहा है कि तांबा सर्वाधिक उपयोग किया जाने वाला चालक है क्योंकि, तांबा सर्वाधिक उपयोग किया जाने वाला चालक है क्योंकि इसका जो रीजन है वह है उपयुक्त यहाँ पे सभी, यानी कि इसकी प्रतिरोधकता कम होती है, इसे पतले तारों से बनाया जा सकता है, यह चांदी की तुलना में सस्ता होता है। तो ऑप्शन नंबर चार जो है इस क्वेश्चन का यहाँ पे देखिए सही आंसर हो जाएगा। आइए अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। और देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे जो दिया फ्रेंड्स, देखिए इस क्वेश्चन में कह रहा है कि निषेध के संकेत किसके आकार में बनाए जाते हैं, निषेध के संकेत किसके आकार में बनाए जाते हैं? तो यह बनाए जाते हैं वृत्त के आकार में, ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा सही आंसर। अब अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे और इसमें कह रहा है कि बिजली के तारों में आग लगाने का मुख्य कारण क्या है, बिजली के तारों में आग लगाने नहीं, लगने का मुख्य कारण यहाँ पे सॉरी, बिजली के तारों में आग लगने का मुख्य कारण क्या है? तो इसका जो मुख्य कारण है वह है ये सभी, यानी कि कंफ्यूजिंग रेट, कंफ्यूज रेटिंग, ओवरलोडिंग और ढीला संयोजन, यानी कि ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा इस क्वेश्चन का देखिए सही आंसर। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए फ्रेंड्स कह रहा है इसमें, इसमें कह रहा है कि एक आवरण का प्रयोग करके ऑक्सीजन की आपूर्ति में कटौती करते हुए समन की प्रक्रिया की सैंड कहलाती है। समन की प्रक्रिया की सैंड क्या कहलाती है? तो यह जो है देखिए यह कहलाती है रोकना यानी कि बुझाना, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे फ्रेंड्स, कह रहा है कि चेतावनी संकेत का आकार होता है, चेतावनी संकेत का आकार जो होता है वो होता है त्रिभुजाकार, ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। नेक्स्ट है कि कीलक द्वारा एक साथ दो तांबे की प्लेटों को जोड़ने के लिए प्रयुक्त कीलक को बनाया जाना चाहिए किससे? तो सही आंसर है तांबा से बनाया जाना चाहिए, ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बल की चुंबकीय रेखाएं एक चुंबक के बाहर कहाँ तक स्थानांतरित होती है? तो वह हो जाएगा यहाँ पे देखिए उत्तरी ध्रुव से दक्षिणी ध्रुव तक, यानी कि ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है इसमें एक चुंबक के दो सिरों के बीच मौजूद एक अदृश्य क्षेत्र को जाना जाता है, तो सही आंसर है इसका देखिए चुंबकीय क्षेत्र, यानी कि ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। उसके बाद है कि निर्वात की विद्युतशीलता होती है, निर्वात की विद्युतशीलता होती है बहुत यहाँ पे देखिए यहाँ पे शून्य होती है, यानी कि ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। अब चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन में क्या कह रहा है।
देखिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे जो दिया हुआ है कह रहा है इसमें चुंबकीय क्लच के एक पिस्टन को होना चाहिए, चुंबकीय क्लच के एक पिस्टन को होना चाहिए निम्न रिलक्टेंस का, ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट है कि एसी का औसत मान होता है, एसी का औसत मान कितना होता है, तो एसी का जो औसत मान होता है वो होता है 0.637, यानी कि ऑप्शन नंबर एक जो है इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे जो दिया हुआ क्वेश्चन नंबर 129, इसमें कह रहा है कि ओम रेंज में एक मल्टीमीटर द्वारा एक संधारित्र की जांच करने पर सूचक एक विचलन दिखाता है और फिर एक उच्च ओमिक मान पर टिक जाता है। संधारित्र है, संधारित्र जो है वह यहाँ पे क्या हो जाएगा, अच्छा संधारित्र हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा इस क्वेश्चन का देखिए सही आंसर। अब अगला क्वेश्चन में कह रहा है कि एक श्रेणी आर एल परिपथ में, एक श्रेणी आर एल परिपथ में यहाँ पे हो जाए पूछा जा रहा है, सही आंसर है इसका देखिए विभव धारा से आगे होता है, ठीक है, क्या होता है, विभव धारा से आगे होता है, तो ऑप्शन नंबर एक जो है इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि एक श्रेणी आरसी परिपथ में, एक श्रेणी आरसी परिपथ में क्या होगा, वो हो जाएगा यहाँ पे देखिए धारा विभव से आगे होती है, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर। अब चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन यहाँ पे क्या कह रहा है। देखिए फ्रेंड्स कह रहा है इसमें कि एक लहर जाल यानी कि वेव ट्रैप है, एक लहर जाल एक वेव ट्रैप जो होता है वो होता है देखिए बैंड स्टॉप फिल्टर, यानी कि ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। नेक्स्ट है कि एक समस्व एक समस्वरित परिपथ यानी कि ट्यून सर्किट में होते हैं, ट्यून सर्किट में क्या होते हैं, तो इसमें होते हैं एक प्रेरक और एक संधारित्र, ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट है कि एक केबल की धारा वहन क्षमता निर्भर करती है, एक केबल की धारा वहन क्षमता निर्भर करती है उपर्युक्त सभी पर, यानी कि ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। अब नेक्स्ट है कि सोल्डरिंग कार्ड एक मिश्रण है, सोल्डरिंग कार्ड एक मिश्रण है किसका, तो वह हो जाएगा लेड, टीन और फ्लक्स का, ऑप्शन नंबर एक जो है इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। प्रतिरोध मापने की मौलिक इकाई क्या है, प्रतिरोध मापने की जो मौलिक इकाई होती है वह होती है ओम, ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। नेक्स्ट है कि एक अज्ञात प्रतिरोध को मापने के लिए प्रारंभिक सीमा चुनते हैं, सही आंसर है देखिए यहाँ पे सबसे अधिकतम, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे जो दिया हुआ है क्वेश्चन नंबर 138, इस पे कह रहा है कि रोधन प्रतिरोध मापने के लिए सबसे अच्छा विकल्प क्या होगा, सबसे जो अच्छा विकल्प होगा वह होगा मेगर, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। नेक्स्ट है कि एसी का वर्ग माध्य मूल मान और औसत मान का अनुपात कहलाता है, क्या कहलाता है, तो वह कहलाता है यानी कि फॉर्म फैक्टर, ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पे कह रहा है कि भारत में एसी आपूर्ति की मानक आवृत्ति होती है, एसी आपूर्ति की मानक आवृत्ति होती है, क्या होती है, वो हो जाएगा यहाँ पे देखिए पचास हर्ट्ज, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर। नेक्स्ट है कि एक प्रेरक परिपथ में शक्ति गुणांक किस प्रकृति का होता है, तो देखिए सही आंसर इस क्वेश्चन का यहाँ पे हो जाएगा लैगिंग, ऑप्शन नंबर एक जो है इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा।
देखिए इस क्वेश्चन में यहाँ पे कह रहा है कि प्रेरण यानी कि इंडक्टेंस की इकाई होती है, इंडक्टेंस की इकाई होती है, क्या इकाई होती है? सही आंसर इस क्वेश्चन का यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा, यानी कि हेनरी, ऑप्शन नंबर चार। उसके बाद चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। और देखिए फ्रेंड्स कह रहा है इसमें कि एक दिष्टधारी परिपथ में इस्तेमाल होने वाले प्रेरक होते हैं, एक दिष्टधारी परिपथ में इस्तेमाल होने वाले प्रेरक होते हैं, कौन से प्रेरक होते हैं? तो सही आंसर है कई हेनरी के, ऑप्शन नंबर एक जो है इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि पीएमएमसी या डी आर्सोनवाल मीटर का इस्तेमाल किसके मापन में किया जा सकता है, किसके मापन में किया जा सकता है? तो चलिए पहले इसका ऑप्शन देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए यहाँ पे जो ऑप्शन दिया हुआ फ्रेंड्स, इसका जो सही आंसर इस क्वेश्चन का यहाँ पे हो जाएगा वो हो जाएगा यहाँ पे देखिए एक रेक्टिफायर की सहायता से एक डीसी और एसी, यानी कि ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। और देखिए फ्रेंड्स इस पे कह रहा है कि ए एम आई मीटर का इस्तेमाल किसके मापन में किया जा सकता है, किसके मापन में किया जा सकता है? सही आंसर है डीसी और एसी दोनों, ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। नेक्स्ट है कि पीजो विद्युत प्रभाव पर आधारित एक मापने का उपकरण कहलाता है, पीजो विद्युत प्रभाव पर आधारित एक मापने का उपकरण क्या कहलाता है? सही आंसर है थर्मोकपल मीटर, यानी कि ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर। उसके बाद है कि कई संटों के साथ उपलब्ध कराया गया एक पीएमएमसी प्रकार का मीटर कहलाता है, क्या कहलाता है? तो यह कहलाता है multi range ammeter, option number दो होगा। उसके बाद नेक्स्ट कह रहा है कि किन उपयोगों की वजह से अन्य प्रकार के माइक्रोफोनों की तुलना में एक डायनेमिक माइक्रोफोन को चुना जाता है? तो राइट आंसर इसका हो जाएगा सार्वजनिक घोषणा, ऑप्शन नंबर तीन होगा। उसके बाद यहाँ पे जो नेक्स्ट क्वेश्चन है कह रहा है कि एक सी आर ओ का ट्रिगर कंट्रोल किसको नियंत्रित करता है, किसको नियंत्रित करता है? सही आंसर है सिग्नल प्रदर्शन की क्षैतिज रोलिंग को, यानी कि ऑप्शन नंबर एक जो है इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। यहाँ पे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे जो हो जाएगा, इस क्वेश्चन में यहाँ पे देखिए कह रहा है इस क्वेश्चन में कि डी आई ए सी मूल रूप से है, डी आई ए सी मूल रूप से है, तो वह हो जाएगा यहाँ पे देखिए कि किसी आधार कनेक्शन के बिना एक पी एन पी या एन पी एन ट्रांजिस्टर, तो ऑप्शन नंबर दो जो है इस क्वेश्चन का यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए इस क्वेश्चन में कह रहा है कि निष्क्रिय फोटो अर्धचालक डिवाइस के निर्माण में इस्तेमाल किया जाने वाला एक पदार्थ है, तो वह पदार्थ है कैडमियम सल्फाइड, ऑप्शन नंबर एक जो है इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद है कि एक डार्लिंगटन फोटो सेंसर में होते हैं, एक डार्लिंगटन फोटो सेंसर में होते हैं, तो सही आंसर है दो सोपानी ट्रांजिस्टर, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा।
उसके बाद नेक्स्ट है कि एक यूपीएस के विद्युत नियंत्रक ब्लॉक में प्रयुक्त ओसिलेटर किसकी आवृत्ति उत्पन्न करता है, कितनी प्रयुक्त ओसिलेटर जो है कितनी की आवृत्ति उत्पन्न करता है। तो यह जो उत्पन्न करेगा वो हो जाएगा यहाँ पे देखिए 100 हर्ट्ज से 400 हर्ट्ज तक, यानी कि ऑप्शन नंबर तीन जो है इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स देखते हैं इस वीडियो का यहाँ पे लास्ट क्वेश्चन हो जाएगा और इसमें क्या रहा है कि किसके कारण एक समानांतर फेड हार्टली ऑसिलेटर के बदले एक सीरीज फेड सर्किट को पसंद किया जाता है। तो सही आंसर इस क्वेश्चन का यहाँ पे देखिए उच्चतर आवृत्ति स्थिरता हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर दो जो है इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये था आज का सेशन और आज के सेशन में हम लोग देखे हैं Physics टॉपिक से टोटल एक सौ चौवन MCQs को। उम्मीद है कि आज का सेशन आप लोगों के जो अपकमिंग एग्जाम्स होंगे उसके दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होगा। और फ्रेंड्स आप लोगों को अगर इसका पीडीएफ चाहिए रिवीजन के लिए तो हमारे Telegram channel से जुड़ जाइए, वहां से इसका पीडीएफ भी आप लोगों को मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स ऐसे वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए। नेक्स्ट वीडियो में दोबारा फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।